Hello friend, this is Advik, स्वागत करता हूं अपने चैनल फिट जॉब पे। तो दोस्तों आज जो है हम बात करने वाले हैं एसएससी जीडी 2021 के न्यू नोटिफिकेशन के बारे में। ये नोटिफिकेशन कब तक आ सकता है और आपके एग्जामिनेशन कब तक कराए जा सकते हैं। सबसे पहले आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले और आप हमारे वीडियोस को सबसे पहले देख पाएँ। दोस्तों यहाँ पर जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने नोटिस जारी कर कर बताया था आप सभी को कि आपके जो है एसएससी जीडी का जो नोटिफिकेशन डेट था वो पोस्टपोन कर दिया गया है। यहाँ पर जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने बताया था कि फर्स्ट वीक ऑफ मई में जो है आपके नोटिफिकेशन डिक्लेरेशन जो आपका था डेट वो जो है पोस्टपोन कर दिया गया है। अब हम जानेंगे कि आपका नया नोटिफिकेशन कब तक आएगा, ठीक है। तो हम इसी नोटिफिकेशन से समझते हैं और एक अंदाज़ा लगाएंगे कि आपका नोट जो है नोटिफिकेशन नया वाला वो कब तक आ सकता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले जो है 25 मार्च को भर्ती की बात बताई गई थी कि 25 मार्च को जो है बताया गया था कि एसएससी ने बहुत बड़ी वैकेंसी जो है जीडी की निकाली है। उसके बाद जो है 9 अप्रैल, ठीक है, 9 अप्रैल को एक नोटिस जारी किया था स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने और बताया कि आपका जो नोटिफिकेशन है वो जो है फर्स्ट वीक में जारी किया जाएगा और वो मंथ था मई, यानी कि मई मंथ में आपका जो है एसएससी जीडी का नोटिफिकेशन आउट होगा, ऐसा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने बताया था। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पोस्टपोन कर दिया गया आपका जो है यहाँ पर पोस्टपोन कर दिया गया जो नोटिफिकेशन आना था एसएससी जीडी का। साथ ही साथ दो चीज़ें और पोस्टपोन की गई और वो था सीएचएसएल और सीजीएल का एग्ज़ाम। अब हम इसी नोटिस से जानेंगे कि कब तक आपके जो है एसएससी जीडी का जो है नया नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे 21 तारीख और 22 तारीख, यानी कि 21 मई 22 मई, और यहाँ पर ध्यान दीजिए 29 मई और 7 तक जो है कराना, यानी 7 जून तक जो है एग्जाम होने वाले थे आपके सीजीएल के, जिसको स्थगित कर दिया गया है। यानी कि हम यहाँ पर 7 जून तो मान के ही चलेंगे, 7 जून तक जो है अभी एसएससी जो है कोई भी एग्ज़ाम नहीं लेगा और साथ ही साथ एसएससी की तरफ से कोई भी कार्रवाई नहीं की जाएगी नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग। यहाँ पर जो एग्ज़ाम तो कैंसिल करना ठीक था, लेकिन जो नोटिफिकेशन था उसे तो कम से कम आउट जो है एसएससी की तरफ से कर देना था, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया है। तो मान के चलते हैं 7 जून जो है यहाँ तक तो आपके नोटिफिकेशन नहीं जारी होंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर इस समय पीक चल रहा है और कई स्टेट्स में लॉकडाउन चल रहे हैं, जिसकी वजह से जो है आ, साइबर कैफ़े वगैरह बंद हैं। इस वजह से जो है काफ़ी बच्चे जो है फॉर्म फिलअप नहीं करा पाते, गाँव दराज से लोग फॉर्म फिलअप नहीं करा पाते, इस वजह से ये कदम उठाया गया है। और अभी मैं बता दूं कि आपका जो नया नोटिफिकेशन है वो कब तक आ सकता है, तो वो दोस्तों आ सकता है जून के लास्ट वीक में, लास्ट वीक में, ठीक है। तो जून के लास्ट वीक में जो है आपके नए नोटिफिकेशन जारी हो सकते हैं और ये पूरी संभावना है, क्योंकि अभी जो है जो सिचुएशन है उसको कंट्रोल करने में जो है सरकार लगी हुई है। और जब ये कंट्रोल हो जाएगा, यानी कि उम्मीद है कि जून के लास्ट वीक तक नोटिफिकेशन तो जारी कर देंगे, एग्जाम भले नहीं कंडक्ट कराए जाए, लेकिन जून लास्ट वीक तक जाते जाते आपके नोटिफिकेशन जारी हो जाएंगे आपके एसएससी जीडी के, और फॉर्म फिलअप भी स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो जून लास्ट वीक याद रखिएगा, यहीं पर आपके नोटिफिकेशन जारी होंगे। अब बात करें करेंगे दोस्तों इसके एग्जाम की। तो दोस्तों अभी तो जून में जो है आपके फॉर्म फिलअप स्टार्ट होंगे, उसके बाद जो है एक मंथ जो है आपका लग जाएगा फॉर्म फिलअप जुलाई तक, और उसके बाद ही आपके एग्जाम होंगे। तो आप मान के चलिए सितंबर तक आपके एग्जाम कराए जा सकते हैं। ठीक है, क्योंकि लिए अब जो है एसएससी जो है फास्ट ट्रैक पर काम करेगी, आ, क्योंकि लिए जैसा सिचुएशन है third wave fourth wave corona का जो है आ रहा है, इसको देखते हुए एसएससी जो है फास्ट ट्रैक पर सारी वैकेंसीज को डाल देगी और जल्दी जल्दी प्रोसेसेस कंप्लीट कराएगी। ठीक है, तो इसको देखते हुए सितंबर तक आपके एग्जामिनेशन कराए जा सकते हैं, ये पूरी संभावना है। तो सभी लोग तैयारी में जुट जाएं। हमारा चैनल जो है आप सभी को जीके का ऑफिशियल पेपर, जो आपका ओरिजिनल पेपर है, जो 2019 में आपने एग्जाम दिया है, उसके क्वेश्चंस मैं आपको इस सीरीज में दे रहा हूं। आपको यूट्यूब पे जो है मेरी वीडियो सीरीज चल रही है जिसकी पहली वीडियो आ चुकी है, तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो उसको जरूर देख लीजिए। और ऐसे चौवन वीडियो अभी आएंगे आपके बैक टू बैक, जिसमें आपके जीके के ओरिजिनल क्वेश्चन रहेंगे, यानी कि पूरा जीके जितने क्वेश्चन प्रश्न पूछे गए थे आपके पिछले एग्जाम में, वो सारे प्रश्न मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं इस वीडियो में। ठीक है दोस्तों, तो जल्दी से जाइए, वीडियो को जरूर देखिए। वहां पर जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के नाम से मेरी वीडियो है और डेली देखिएगा, डेली वीडियो आएगी। वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, और ऐसे नए अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल फेज जॉब को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you and have a good day.